Sir capital public school, कक्षा दसवीं, विषय हिंदी कक्षा दसवीं के सभी छात्रों का हार्दिक अभिनंदन। हमारी कक्षा दसवीं में हिंदी में दो पुस्तकें हैं, स्पर्श और संचयन। आज हम आपको व्याकरण भाग से शब्द व पद की परिभाषा सिखाएँगे। हम देखेंगे कि शब्द किसे कहते हैं व पद किसे कहते हैं। चलिए, भाषा की स्वतंत्र व सार्थक इकाई शब्द कहलाती है। भाषा की स्वतंत्र व सार्थक इकाई शब्द कहलाती है। अब सबसे पहले हम भाषा के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। भाषा क्या है? भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम बोलकर या लिखकर दूसरों को अपने भाव प्रकट कर सकें, अथवा हम यह भी कह सकते हैं कि भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने विचार प्रकट करते हैं। सार्थक, यहाँ पर दो शब्द आए हैं, पहले भाषा आया था, अब सार्थक आया है। सार्थक शब्द का अर्थ, अर्थात अर्थ सहित। अब मैं पुनः शब्द की परिभाषा को बताती हूँ कि भाषा की स्वतंत्र व सार्थक इकाई शब्द कहलाती है। उदाहरण लेंगे हम, जैसे माँ, पुस्तक, विद्यालय आदि। अब हम आते हैं पद की परिभाषा पर। पद किसे कहते हैं? जब हम इन्हीं शब्दों को वाक्य में प्रयोग करते हैं तब वह पद बन जाते हैं। जैसे राम विद्यालय जाता है या माँ खाना बनाती है। पद ये इसलिए बन गए क्योंकि ये व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा, क्रिया, कर्ता आदि द्वारा आबद्ध हैं।